ओके स्टूडेंट्स हम लोग Arithmetic progression five start कर दिए थे, जिसका मैं इंट्रोडक्शन वीडियो बना चुकी हूँ, जिसमें बहुत सारा क्वेश्चन हम लोग देख चुके हैं, ठीक है? और एक्सरसाइज 5.1 भी पूरा हम लोग कंप्लीट कर लिए थे। आज हम लोग को देखना है एक्सरसाइज 5.2 ठीक है? तो देखते हैं एक्सरसाइज 5.2 इसमें जो टेबल दिख रहा है, इसको हम लोग को फिल करना है, जिसमें हम लोग को ए का जैसे फ़र्स्ट टेबल में दिख रहा है ए का वैल्यू दिया हुआ है मतलब फ़र्स्ट टर्म दिया है कॉमन डिफरेंस दिया है एन नंबर ऑफ़ टर्म दिया है ए एन मतलब कि लास्ट टर्म फाइंड करना है, ठीक है? तो देखो, हम लोग लिख लेंगे सबसे पहले फ़र्स्ट टर्म गिवन है सेवन कॉमन डिफरेंस थ्री और नंबर मतलब नंबर ऑफ़ टर्म एट दिया है। लास्ट टर्म क्या है? जैसे सीरीज़ बनाते हैं, मान लो वन टू थ्री फिर डैश डैश कर दिया। ये लास्ट टर्म क्या है? कहाँ पर ये स्टॉप हो रहा है? वो फाइंड करना है, ठीक है? तो हम लोग को Arithmetic progression का फॉर्मूला याद होना चाहिए A N is equal to A plus N minus one into D ये है Arithmetic progression का फॉर्मूला ए एन क्या होता है? लास्ट टर्म जहाँ एंड हो रहा है, ठीक है? ए क्या होता है? फ़र्स्ट टर्म जहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ये स्टार्ट कहाँ कहाँ से हो रहा है? सेवन और इसके बीच का कॉमन डिफरेंस क्या है? थ्री मतलब सेवन प्लस थ्री टेन हो जाएगा सेकंड टर्म थर्ड टर्म क्या हो जाएगा? थर्टीन थ्री थ्री ऐड करते जाएँगे कॉमन डिफरेंस में। उसके बाद क्या किए हैं? ए का वैल्यू क्या है? सेवन है। फ़र्स्ट टर्म सेवन रखे हैं। प्लस का plus N number of term दिया हुआ है एट माइनस वन का minus one D common difference कितना है? थ्री है। अब इसको सॉल्व करेंगे। सेवन प्लस एट में से वन माइनस किया सेवन आया। थ्री का थ्री लिख दिए। सेवन का सेवन प्लस का प्लस सेवन थ्री या ट्वेंटी वन ऐड किया तो ट्वेंटी एट आया। यानी कि लास्ट टर्म जो यहाँ है वो क्या है? ट्वेंटी एट है। ठीक है? अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। अब सेकेंड टेबल में क्या है देखो? सेकेंड टेबल में ए का वैल्यू दिया हुआ है कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है नंबर ऑफ़ टर्म टेन दिया हुआ है और लास्ट टर्म ज़ीरो दिया हुआ है। सिर्फ़ हम लोग को कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है। तो कॉमन डिफरेंस का फॉर्मूला पता है हम लोग को? सेकेंड टर्म से फ़र्स्ट टर्म को हम लोग क्या करते हैं? माइनस करते हैं। तो इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा? सेकंड टर्म फाइंड करना पड़ेगा। ठीक है? तो पहले तो फॉर्मूला लिख लेंगे, पहले जो जो दिया है वो लिख लेंगे। फ़र्स्ट टर्म माइनस एटीन दिया है एन का वैल्यू कितना दिया है? टेन दिया है। कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है और लास्ट टर्म ज़ीरो गिवन है। फॉर्मूला पता है हम लोग को A N is equal to A plus N minus one into D A N का वैल्यू कितना है? ज़ीरो दिया हुआ है। फ़र्स्ट टर्म माइनस एटीन ये भी दिया हुआ है। एन का वैल्यू टेन वो भी दिया है, माइनस वन तो है ही। सिर्फ़ कॉमन डिफरेंस हम लोग को फाइंड करना है, ठीक है? तो बस कुछ नहीं है, बस सॉल्व करेंगे। टेन में से वन माइनस किया नाइन, अब माइनस एट्टीन और प्लस नाइन इंटू डी है। नाइन डी को यहीं छोड़ दिया, माइनस एट्टीन को इधर ट्रांसफ़र किया तो प्लस में चला गया। तो ज़ीरो प्लस एट्टीन तो एट्टीन ही होगा, है ना? अब डी को यहीं छोड़ दिए, नाइन को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो डिवाइड में चले जाएगा ना, मल्टीप्लाई है तो, यानी कि डी का कॉमन डिफरेंस कितना आया हमारा? टू आया, ठीक है? थर्ड नंबर में देखो, ए का वैल्यू मतलब कि फ़र्स्ट टर्म फाइंड करना है, कॉमन डिफरेंस दिया है, एन भी दिया है और ए एन भी दिया है, सब दिया है, सिर्फ़ फ़र्स्ट टर्म फाइंड करना है। तो फ़र्स्ट टर्म तो एकदम इजी है, सबसे मतलब फॉर्मूला में बस वैल्यू रखना है, A N is equal to A plus N minus one into D. तो फ़र्स्ट, अच्छा सॉरी यहाँ पर है, A N is equal to A plus N minus one into D. First term हम लोग को फाइंड करना है, लास्ट टर्म दिया हुआ है, रख दिए, ए का वैल्यू बस फाइंड करना है, बाकी सब दिया है, सिर्फ़ ए नहीं दिया है। जब सिर्फ़ एक ही चीज़ नहीं देता है तब तो सबसे ईजी रहता है हम लोग को फाइंड करना। एटीन में से वन माइनस कर दिए, अब सेवनटीन थ्री जा माइनस फिफ्टी वन हो गया। ए को यहीं छोड़ दिया, माइनस फिफ्टी वन को ट्रांसफ़र किया, प्लस हो गया। फिफ्टीन फिफ्टी वन में से फाइव को माइनस किया तो फोर्टी सिक्स आया, यानी कि ए का वैल्यू कितना आया? फोर्टी सिक्स आया। ठीक है? अब क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। यहाँ ए का वैल्यू दिया है, डी का वैल्यू दिया है, एन का वैल्यू नहीं दिया है और ए एन सब दिया है, सिर्फ़ एन का वैल्यू नहीं दिया है। सेम बस एन का वैल्यू नहीं दिया है तो सिर्फ़ इसका वैल्यू नहीं रखना है। फॉर्मूला तो वही है Arithmetic progression का A N equal to A plus N minus one into D सब वैल्यू को हम लोग बस रख दिए। फ़र्स्ट टर्म दिया हुआ है लास्ट टर्म भी दिया हुआ है कॉमन डिफरेंस भी दिया हुआ है एन बस फाइंड करना है। तो सब कुछ तो यही है। देखो, ये इसको बस हम लोग ट्रांसफ़र किए प्लस में N minus one two point five यही है। इसको इन दोनों को हम लोग प्लस किए तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आया। ये मल्टीप्लाई में था ना तो इसको हम लोग डिवाइड कर दिए और एन माइनस वन को यहीं छोड़ दिए। डिवाइड किए तो नाइन आया आंसर ठीक है? तो हमारा आंसर कितना आया? नाइन आया। और हाँ इसके आगे हमारा देखो नाइन माइनस वन का सॉरी एन माइनस वन का वैल्यू कितना आया? नाइन। हम लोग को तो एन फाइंड करना है ना। एन माइनस वन का वैल्यू नाइन आया। वन को ट्रांसफ़र कर दिया तो एन का वैल्यू जो हमारा आया वो कितना आया? टेन आया। ठीक है? अब सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर फाइव भी, यहाँ भी देखो ए का वैल्यू दिया है डी का वैल्यू दिया है एन का वैल्यू दिया है लास्ट टर्म फाइंड करना है। फॉर्मूला हम लोग को पता है A N equal to A plus N minus one into D A N तो फाइंड करना है ए का वैल्यू दिया है डी का वैल्यू भी दिया है एन का वैल्यू भी दिया है। बस इसको सॉल्व कर दिया थ्री पॉइंट फाइव माइनस कर देंगे ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो का तो ज़ीरो ही आएगा तो एन का वैल्यू कितना आया? थ्री पॉइंट फाइव आया। ठीक है? अब हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू टेबल तो कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर टू में हम लोग को क्या करना है? Choose the correct choice in the following and and justify thirtieth term of the AP हम लोग को थर्टीथ टर्म फाइंड करना है, जिसमें से फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड टर्म दिया है। थर्टीथ टर्म में कौन सा नंबर आता आएगा वो फाइंड करना है इन ऑप्शन में से। तो थर्टी टर्म फाइंड करना है तो फॉर्मूला हम लोग को पता है। सबसे पहले जो गिवन है एपी का सीरीज़ टेन सेवन फोर वो लिख लिए। फ़र्स्ट टर्म टेन है सेकेंड टर्म सेवन है, जिसमें तो कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा। सेकंड टर्म में से फ़र्स्ट टर्म को माइनस कर देंगे। सेवन में से टेन माइनस करेंगे तो माइनस थ्री आएगा। हम लोग को थर्टी टर्म फाइंड करना है। तो यानी कि एन कितना है? थर्टी है। तो N is equal to A plus N minus one into D arithmetic progression लिख लिए। एन का वैल्यू मतलब थर्टी टर्म फाइंड करना है तो एन के प्लेस में थर्टी लिख दिए। एन के प्लेस में थर्टी क्योंकि थर्टी टर्म फाइंड करना है, इसलिए एन के प्लेस में क्या रख दिया थर्टी रख दिए। अब इसको बस सॉल्व करना है, ये मल्टीप्लाई है ना तो पहला काम तो ब्रैकेट सॉल्व करते हैं थर्टी में से माइनस वन करेंगे ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट्टी सेवन और प्लस माइनस माइनस होता है, इसलिए माइनस। इन दोनों को माइनस किए तो माइनस सेवेंटी सेवन आया। यानी कि थर्टीथ टर्म में जो नंबर है वो क्या है? माइनस सेवेंटी सेवन है। ठीक है? तो थर्टी टर्म का नंबर क्या आया? माइनस सेवेंटी सेवन आया। सेम वैसे ही हमारा क्वेश्चन नंबर टू देखो ऑप्शन सेवेंटी सेवन हो गया सी नंबर अब टू देख लेते हैं। Eleventh Eleventh term of AP अब इसमें थर्टीन टर्म फाइंड किए थे, इसमें इलेवेंथ टर्म फाइंड करना है, फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड टर्म दिया हुआ है। तो सेम वैसे इलेवेंथ टर्म फाइंड करना है तो n is equal to a plus n minus one into d. N के प्लेस में हम लोग क्या रख देंगे? Eleven. Eleventh eleventh T H है ना, टर्म फाइंड करना है इसीलिए। तो एन के प्लेस में हम लोग सिर्फ़ इलेवन रख दिए, फ़र्स्ट टर्म दिया हुआ है, सेकंड टर्म से माइनस करते हैं अगर हम लोग फ़र्स्ट टर्म को तो कॉमन डिफरेंस मिल जाता है। सब कुछ दिया है, डी का वैल्यू हम लोग को मिल गया फाइव बाई टू, माइनस कर दिए तो ठीक है। अब देखो माइनस कैसे किया, देखो minus minus one by two को माइनस किया, माइनस थ्री बाई टू से माइनस माइनस प्लस हो गया, नीचे में कुछ नहीं था तो वन मान लिया, टू और वन का एलसीएम टू आया, टू से टू डिवाइड किया वन, वन को वन से मल्टीप्लाई किए तो वन ही आया, फिर प्लस का प्लस, टू को वन से डिवाइड किए तो टू आया, टू को इससे मल्टीप्लाई किए तो क्या आया सिक्स, सिक्स में से वन माइनस किए तो फाइव, और टू का तो एलसीएम ही था तो five by two common difference आया। बस अब सॉल्व कर दिया, टू फाइव जा टेन कर दिया या फिर फाइव टेन फाइव जा फिफ्टी कर दिया, फिर इसको मल्टी डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ट्वेंटी फाइव में से थ्री माइनस कर दिए तो ट्वेंटी टू आया, यानी कि इलेवेंथ टर्म में जो नंबर है वो कौन सा है, ट्वेंटी टू है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। In the following APs find the missing term in the box. Missing term find करना है, फ़र्स्ट दिया है, सेकंड नहीं दिया है, थर्ड दिया है। तो मिसिंग टर्म को कैसे फाइंड करेंगे देख लेते हैं। देखो इस फ़र्स्ट टर्म दिया है, सेकंड टर्म फाइंड करना है, थर्ड टर्म दिया हुआ है। फ़र्स्ट टर्म ए दिया हुआ है, ए टू फाइंड करना है, ए थ्री दिया हुआ है। तो हम लोग को फॉर्मूला पता है एपी का, Arithmetic progression का, A N is equal to a plus n minus one into d. और थर्ड टर्म दिया है, ए टू तो नहीं दिया है तो थर्ड टर्म दिया है। तो थर्ड टर्म के लिए क्या करते हैं, एन के प्लेस में थ्री रख देते हैं बस। तो a three is equal to a plus n minus one into d, ठीक है। ए थ्री का वैल्यू ट्वेंटी सिक्स दिया है, रख दिए। ए का वैल्यू फ़र्स्ट टर्म टू दिया है, एन का वैल्यू तो थ्री है, थर्ड टर्म फाइंड कर रहे हैं, मतलब थर्ड टर्म के लिए हम लोग कॉमन डिफरेंस निकाल रहे हैं, क्योंकि कॉमन डिफरेंस मिला तो हम लोग सेकंड टर्म निकाल सकते हैं माइनस करके, प्लस करके, है ना, कम आगे बढ़ते हैं तो प्लस कर देते हैं। तो डी हम लोग को क्या मिला यहाँ, ट्वेल्व मिला। कॉमन डिफरेंस क्या मिला हम लोग को यहाँ पास, ट्वेल्व मिला। तो टू और यहाँ पास क्या हो जाएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व, फिर यहाँ ट्वेंटी सिक्स, ऐसे बढ़ते जाएँगे, ठीक है। तो हम लोग के यहाँ पास क्या मिला, टू, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, कॉमन डिफरेंस क्या मिला हम लोग को यहाँ पास, ट्वेल्व मिला। कॉमन डिफरेंस ट्वेल्व मिला तो सेकंड टर्म क्या हो जाएगा, देखो फ़र्स्ट टर्म ए है और उस सेकंड टर्म फाइंड करने के लिए हम लोग जो कॉमन डिफरेंस है उसको ऐड कर देते हैं। सेकंड टर्म फाइंड करना है तो कॉमन देखो ए टू अगर फाइंड करना है तो a plus n minus one into d, ठीक है। तो a two is equal to a plus n के प्लस में सेकंड टर्म फाइंड कर रहे हैं तो डी, यानी कि a two is equal to a plus d होगा, इसलिए मैं डायरेक्ट ए प्लस डी लिख दी थी। तो फ़र्स्ट टर्म तो हमको पता है टू, कॉमन डिफरेंस निकाल चुके हैं टेन, सॉरी ट्वेल्व, तो सेकंड टर्म कितना आया हमारा फोर्टीन, यानी कि सेकंड टर्म यहाँ पर क्या आएगा, फोर्टीन आएगा। कॉमन डिफरेंस निकाल के निकाल लिए, ठीक है।
अब सेम वैसे ही हम लोग क्वेश्चन नंबर टू भी निकालेंगे। यहाँ फ़र्स्ट टर्म मिसिंग है सेकंड टर्म गिवन है थर्ड टर्म मिसिंग है फोर्थ टर्म गिवन है। तो सेकंड टर्म मिसिंग था सॉरी फाइंड है, उसको लिख लिए फोर्थ टर्म भी है, उसको भी लिख लिए। हम लोग को क्या फाइंड करना है? फ़र्स्ट टर्म और थर्ड टर्म ये फाइंड करना है। फॉर्मूला पता है N equal to A plus N minus one into D A two का वैल्यू थर्टीन दिया है और ए फोर का वैल्यू थ्री दिया है। तो ए सेकंड टर्म क्या हो जाएगा? A plus two minus one into D N minus one होता है इसलिए two minus one A two का वैल्यू मतलब सेकंड टर्म थर्टीन है ए का ए टू में से वन माइनस किया डी हो गया। अब वैसे ही देखो, यहाँ फोर्थ टर्म के लिए भी निकाल लिया है यहाँ पास A A four equal to A plus four minus one into D तो फोर में से वन माइनस किया तो थ्री डी फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन मिला, हम लोग फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन इसलिए निकाले हैं ताकि हम लोग को फ़र्स्ट टर्म मिल जाए और कॉमन डिफरेंस मिल जाए। कॉमन डिफरेंस देखो फ़र्स्ट टर्म तो ऑटोमेटिकली मिल जाएगा और कॉमन डिफरेंस मिलेगा तो हम लोग को थर्ड टर्म भी मिल जाएगा, ठीक है? तो देखो इक्वेशन नंबर वन और टू को सब्ट्रैक्ट किए हैं, ठीक है? तो इक्वेशन नंबर टू को हम लोग फ़र्स्ट से क्या कर दिए? सब्ट्रैक्ट कर दिए। सब्ट्रैक्ट करें ए प्लस थ्री डी को ए प्लस डी से। तो सब्ट्रैक्ट करने से हम लोग को जो नीचे वाला वैल्यू रहता है उसका साइन चेंज करता है तो प्लस का माइनस प्लस का माइनस हो गया, प्लस का माइनस हो गया। तो ए से ए कैंसिल हो गया क्योंकि ये प्लस में और ये माइनस में इसलिए कैंसिल हो जाएगा। अपोजिट साइड कैंसिल हो जाता है है ना? प्लस माइनस माइनस होता है इसलिए थ्री में से यहाँ कुछ भी नहीं है तो वन माइनस किए तो टू डी आया और थर्टीन में से थ्री माइनस करेंगे तो माइनस टेन आएगा। डी यहीं छोड़ दिया, टू मल्टीप्लाई में डिवाइड हो गया तो माइनस फाइव आया कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस हम लोग को मिलने के बाद हम लोग फ़र्स्ट टर्म इजीली निकाल सकते हैं। फॉर्मूला पता है हम लोग को फ़र्स्ट टर्म का ए प्लस डी कैसे आता है A plus D A N is equal to A plus N minus one into D है। तो हम लोग को पता है ना ए प्लस डी हो जाएगा, है ना? ए प्लस डी मतलब कि सेकंड टर्म वाला, देखो ए प्लस डी ये सेकंड टर्म का दिया हुआ है, ये second term A plus D होता है, यहाँ से निकाल चुके हैं हम लोग। तो यहाँ पास हम लोग को पता है कि कॉमन डिफरेंस फाइव निकाल चुके हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, ए को यहीं छोड़ दिए, सेकंड टर्म वाला जो हमारा फॉर्मूला है ये वाला किसी, देखो जब डी का वैल्यू मिल गया ना तो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू किसी में भी आप लोगों का मन, किसी में भी आप लोग डी का वैल्यू रख दोगे तो ए का वैल्यू मिल जाएगा। तो डी का वैल्यू हम लोग इक्वेशन नंबर वन में रख दिए, ये वाला इक्वेशन में A plus D equal to thirteen में हम लोग डी का वैल्यू माइनस फिफ्टीन रख दिए तो आया एटीन, ए का वैल्यू कितना आ गया, एटीन आ गया। तो थर्ड टर्म तो हम लोग इजी नहीं निकाल सकते हैं। थर्ड टर्म कैसे निकालेंगे, A three is equal to A plus three minus one into D, N minus one होता है इसलिए थर्ड टर्म निकाल रहे हैं तो एन के जगह में थ्री रख दिए तो ए प्लस टू डी आया। थर्ड टर्म एक कम करते जाना, फोर रहेगा तो थ्री डी, फाइव रहेगा तो फोर डी, सिक्स रहेगा तो फाइव डी, वही किया है ए प्लस टू डी, यही चीज है यहाँ। ए का वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं एटीन, प्लस का प्लस टू का टू, डी का वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं माइनस फाइव, कॉमन डिफरेंस है ना, तो plus minus minus five two जा टेन माइनस किया तो थ्री का वैल्यू टेन आया, एट आया, तो इसका वैल्यू एट आया और फर्स्ट टर्म हम लोग निकाल चुके हैं एटीन आया, ठीक है। तो हाँ इसका एट और इसका एटीन, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं question number three. Question number three में भी सेम वैसे ही है, फर्स्ट टर्म दिया है, सेकंड और थर्ड टर्म फाइंड करना है। तो लिख लिया हम लोग यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन, फर्स्ट टर्म दिया है और फोर्थ टर्म दिया है, है ना। तो हम लोग सेम वैसे ही करेंगे, फर्स्ट टर्म और फोर्थ टर्म से हम लोग पहले एक मतलब फ़र्स्ट टर्म और फोर्थ टर्म से हम लोग सबसे पहले क्या निकाल सकते हैं? कॉमन डिफरेंस निकाल सकते हैं। तो हम लोग लिख लिए यहाँ पास। देखो, यहाँ फोर्थ टर्म दिया हुआ है, फोर्थ टर्म, है ना? फॉर्मूला लिख लिया A equal to A plus N minus one into D A four इतना इतना बना लेंगे, फोर में से वन माइनस करेंगे तो थ्री डी आएगा। ए फोर का वैल्यू नाइनटीन अपॉइंट टू है, बस वैल्यू रख रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है? डी निकाल रहे हैं हम लोग कॉमन डिफरेंस, क्योंकि कॉमन डिफरेंस निकल जाने के बाद ही हम लोग सीरीज़ फाइंड कर सकते हैं, ठीक है? सीरीज़ वैसे ही फाइंड करते हैं, इंट्रोडक्शन वीडियो में देख लीजिएगा आप लोग एक बार, ठीक है? तो हम लोग यहाँ पास वैसे वन अपॉन करके निकाले तो डी का वैल्यू थ्री बाई टू आया। यहाँ पास हम लोग ए टू निकाल सकते हैं। ए टू का वैल्यू क्या होता है? A plus D A plus D कैसे आता है? टू में से वन माइनस करते हैं तो वन डी इसलिए हम लोग उसको नहीं लिखते हैं, है ना? अब देखो ए टू यही है ए प्लस डी भी यही है। ए का वैल्यू कितना है? फाइव है, ये तो दिया हुआ है ए का वैल्यू फाइव डी का वैल्यू निकाल लिए हैं तो हमारा ए टू निकल गया थर्टीन बाई टू। अब ए थ्री भी निकाल लेंगे ए थ्री कैसे होगा? थ्री में से वन माइनस करेंगे तो टू आएगा। मैं बोली ना, जितना भी यहाँ रहेगा उससे एक कम कर देना बस, ठीक है? तो ए प्लस टू डी आया ए का वैल्यू पता है टू भी पता है डी निकाल चुके हैं हम लोग, है ना? सॉल्व कर दिए तो हम लोग को ए थ्री का वैल्यू भी मिल गया एट तो ए थ्री का वैल्यू कितना मिल गया? एट ठीक है? अब सेम वैसे ही ये क्वेश्चन फोर है, इसको भी देख लेते हैं। इसमें हम लोग को फ़र्स्ट टर्म दिया है लास्ट टर्म दिया है second third fourth fifth find करना है। तो सबसे पहला काम कॉमन डिफरेंस निकालो। कॉमन डिफरेंस निकालने के बाद हम लोग उसको बस वैल्यू जैसे यहाँ डी का वैल्यू रखते गए वैसी करना रहता है। तो सबसे पहले हम लोग कॉमन डिफरेंस निकाल रहे हैं। तो A N equal to A plus N minus one into D इसमें लास्ट वाले में हमेशा रखना, जो भी बड़ा रहेगा उसमें तो निकल जाता है डी का वैल्यू है ना? क्योंकि ये तो ऑलरेडी फ़र्स्ट टर्म है। हाँ मान लो सेकंड टर्म देता तो भी आप लोग निकाल सकते थे। तो इसमें रख दिए सिक्स था तो फाइव डी हो जाएगा। ए का वैल्यू तो माइनस फोर दिया हुआ है। अब डी निकालना है डी को यहीं छोड़ देंगे। इसको तो इधर भेज दिया माइनस में इधर हो गया तो प्लस हुआ टेन ये मल्टीप्लाई में था, इधर आके डिवाइड हो गया फाइव टू टेन डी का वैल्यू मिल गया। अब हम लोग को second term third term fourth term और फिफ्थ टर्म फाइंड करना है। तो सेकंड टर्म क्या है? A plus D A plus D one D है ना? टू था तो एक कम हो गया थ्री था तो टू हो गया फोर था तो थ्री हो गया फाइव था तो फोर हो गया, ठीक है? अब यहाँ फॉर्मूला में बस वैल्यू रखें। फ़र्स्ट टर्म फोर है डी का वैल्यू टू है। फ़र्स्ट टर्म फोर है डी का वैल्यू टू है। फ़र्स्ट टर्म फोर है डी का वैल्यू बस वैल्यू रखें तो हम लोग को सेकंड टर्म माइनस टू मिला थर्ड टर्म ज़ीरो मिला फोर्थ टर्म टू मिला और फिफ्थ टर्म फोर मिला। यहाँ रख सकते हैं हम लोग। सेकंड टर्म माइनस टू मिला है, थर्ड टर्म ज़ीरो मिला, फोर्थ टर्म टू मिला और फिफ्थ टर्म फोर मिला। ठीक है, यहाँ से। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं question number five. Question number five में हम लोग को फ़र्स्ट टर्म फाइंड करना है। फ़र्स्ट टर्म फाइंड करना है, ए टू दिया हुआ है और ए सिक्स दिया हुआ है। तो हम लोग फॉर्मूला लिख लिए। अब देखो, मैं बोली थी ना फ़र्स्ट टर्म नहीं रहेगा और मान लो सेकंड टर्म दिया है तो आप लोग निकाल सकते हैं डी का वैल्यू। तो सबसे पहले तो फ़र्स्ट टर्म और सिक्स टर्म दिया है, उसको लिख लिए। इक्वेशन नंबर वन और टू बना लिए। देखो ए टू का वैल्यू थर्टी एट है तो थर्टी एट में से एक माइनस कर देंगे थर्टी एट ए टू का वैल्यू दिया है, ठीक है? ए टू टर्म का वैल्यू थर्टी एट है तो थर्टी ए टू का वैल्यू थर्टी एट है, ए टू का वैल्यू थर्टी एट है, इसलिए ए टू के नीचे थर्टी टू रखे। A plus two minus one किए, क्योंकि ए टू एन का वैल्यू कितना है? टू है तो इतना आ गया इक्वेशन नंबर वन। अब इसमें ए सिक्स का वैल्यू माइनस ट्वेंटी टू है, सिक्स था तो इसलिए फाइव डी हो गया। इक्वेशन नंबर वन और टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डी का वैल्यू मिल जाएगा।
इक्वेशन नंबर टू से वन को सब्ट्रैक्ट कर दिए। तो हम लोग को डी का वैल्यू मिल गया। सब्ट्रैक्ट में जो नीचे वाला इक्वेशन रहेगा, उसका साइन चेंज करेंगे, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस। कैंसिल हो गया अपोजिट साइड साइन है ना? और जब इसको सॉल्व किया तो डी का वैल्यू माइनस फिफ्टीन आया। अब डी का वैल्यू मिला तो हम लोग तुरंत फाइंड कर सकते हैं टर्म। तो डी का वैल्यू मिल गया। अब हम लोग क्या करेंगे वही? ये वाला भी कर सकते हैं आप लोग चाहो तो। ए का वैल्यू कितना मिला हम लोग को यहाँ पास? डी का वैल्यू मिल चुका है हम लोग को माइनस फिफ्टीन। किसी भी इक्वेशन नंबर वन और टू किसी में भी आप लोग रखोगे तो फ़र्स्ट टर्म मिल जाएगा। लेकिन हम लोग ऐसे भी निकाल सकते हैं, फ़र्स्ट टर्म माइनस कर देंगे, एक पीछे चले जाएँगे तो first term A two minus D कर दिए। सेकेंड टर्म सिर्फ़ फ़र्स्ट टर्म के लिए। अगर आप लोगों को ये वाला परेशानी लग रहा है मतलब भूल ना जाए कहीं तो आप लोग डी का वैल्यू किसी भी टर्म इक्वेशन नंबर वन और टू में रख दोगे ना तो आप लोगों को फ़र्स्ट टर्म मिल जाएगा। बस क्या करना है डी का वैल्यू माइनस फिफ्टीन मान लो यहाँ रख दोगे तो आप लोगों को डी का वैल्यू फिफ्टी थ्री मिल जाएगा। और चाहो तो आप लोग A equal to A two minus D करोगे मतलब सेकंड टर्म से कॉमन डिफरेंस को माइनस कर दोगे तो भी आप लोगों को फ़र्स्ट टर्म मिल जाएगा। अब ये तो ये आप लोगों का इजी है ए थ्री है तो A plus two D four है तो थ्री डी फाइव है तो फोर डी बस वैल्यू रख दिए ए का वैल्यू डी का वैल्यू तो निकाल चुके हैं। तो ये हम लोग को first term third term fourth term और फिफ्थ टर्म मिल गया। ठीक है? अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर से सिक्सटीन को नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी मैं। और आज मैं आप लोगों को बता दी हूँ question number five exercise five point two का exercise table number one two three ठीक है? तो अगर आप लोगों को इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं और मैं इसको प्लेलिस्ट में डाल दूँगी, है ना? प्लेलिस्ट को चेक करते रहिएगा, अपडेट अपडेट उसको देखते रहिएगा, ठीक है? तो अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग बता सकते हैं। बस इसमें कुछ नहीं करना है, टर्म फाइंड करना है। सबसे अगर आप लोगों को कोई सा भी सीरीज़ दिया है तो डी पता होना चाहिए, कॉमन डिफरेंस पता है तो बस आप लोग उसको बढ़ाते जाएँगे। और मान लो कॉमन डिफरेंस पता नहीं है तो आप लोग नोटिस किए हो गए कि कॉमन डिफरेंस नहीं है तो हम लोग उसको फाइंड कर रहे हैं। कोई सा भी दो वैल्यू अगर देता है तो हम लोग उसको फाइंड करने का सबसे पहले हम लोग को कोशिश करना है कि हमारे पास फ़र्स्ट टर्म हो और कॉमन डिफरेंस। अगर फ़र्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस है तो हम लोग कोई सा भी सीरीज़ कितना भी लंबा हो फाइंड कर सकते हैं। तो ये मान लो आप लोगों के लिए एक तो इंट्रोडक्शन ही था, क्योंकि ये वाला अगर आप लोगों से बन जाएगा, जहाँ तक अभी मैं बताई हूँ, तो क्वेश्चन नंबर फोर से सिक्सटीन तक समझना आप लोगों के लिए ईजी रहेगा। इसलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर टू इसको ट्राई करिएगा, ठीक है? तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे question number four to sixteen, ठीक है? प्लेलिस्ट चेक करते रहिएगा।